दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट रेडमी स्मार्टफोन जो आपको 20 के के अंदर में देखने के लिए मिलेगा। इंडिया का नंबर वन ब्रांड है Xiaomi, I know आपको पता होगा, क्योंकि Xiaomi के फ़ोन में कमाल का आपको स्पेस देखने के लिए मिलता है, जैसे कि dual speaker, one zero eight M P का pro camera, five thousand M H की बड़ी बैटरी, एक AMOLED display, three hundred C C S का टच सैम्पलिंग। तो अगर आपको ऐसा ही फ़ोन चाहिए बीस के के अंदर में, वो भी रेडमी की तरफ से, तो इस वीडियो को पूरा देखना। रेडमी जितना भी स्मार्टफोन इंडिया के अंदर लॉन्च करता है, वैल्यू फॉर मनी फ़ोन होता है। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो वीडियो को लाइक कर दो। इस वीडियो को लाइक एम रखता हूँ वन के, I hope आप लोग बहुत ही जल्द पूरा कर देंगे। और यार नीचे देखो सब्सक्राइब का एक प्यारा सा बटन है, उसे भी दबा दें। चलिए बात करते हैं उन लोगों के बारे में जिन लोगों का बजट है अठारह के के अंदर में और अठारह हज़ार की रेंज में अगर आपको Xiaomi का एक बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो यहाँ पर एक स्मार्टफोन है जो है Redmi का Note 11 5G। Note 11 5G बहुत ही अच्छा फ़ोन है, कमाल का आपको कैमरा, एक हाई लेवल का चिपसेट मिल जाता है। चलिए डिटेल में जानते हैं क्या कुछ खास देखने के लिए मिलता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दे रखा है, बहुत ही फास्ट काम करता है। और ये स्मार्टफोन I P fifty three rating के साथ आता है, यानी कि हल्का फुल्का पानी भी चल जाए तो कोई भी आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। I R blaster दे रखा है, नीचे के साइड में three point five M M का ऑडियो जैक, स्टूडियो स्पीकर भी दे रखा है और काफ़ी ज़्यादा लाउड है। ये स्मार्टफोन लाइट वेट स्मार्टफोन है, 195 ग्राम के आसपास है, तो 200 ग्राम के अंदर ही है, तो बहुत ही हल्का है, उतना भी भारी नहीं है। और अगर आप बेजल सब देखोगे ना तो ये भी चीज़ आपको बहुत ही अच्छा दिखेगा, ज़्यादा मोटा नहीं है, पतला है। एंड now design भी बहुत ही ज़्यादा औसम है। बैक के साइड में आपको डुअल रियर कैमरा मिल जाता है, 50 मेगापिक्सल एंड 8 मेगापिक्सल है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और 50 मेगापिक्सल का मैन कैमरा है। तो यहाँ पर आपको कोई भी फालतू का सेंसर देखने के लिए नहीं मिलता है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और एक्चुअल में फ़ोटो का डिटेल्स बहुत ही अच्छा है, इंडोर में आउटडोर में बहुत ही ज़्यादा शार्पनेस है फोटो में। और 16 मेगापिक्सल का पंचोल सेल्फी कैमरा दे रखा है। ये स्मार्टफोन रियली में औसम फोन है। रियर कैमरा सेल्फी कैमरा दोनों बेस्ट है। जिस प्राइस में ये स्मार्टफोन आता है कैमरा के मामले में बहुत ही आगे निकल के आता है। बाकी इस फोन के अंदर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी बैकअप मिल जाती है, थर्टी थ्री वाट का चार्जर भी यूज किया गया है। ये स्मार्टफोन आपको MIUI 12.5 के साथ देखने के लिए मिलेगा, लेटेस्ट एंड्रॉइड 11 के साथ। सो ओवरऑल पैकेज बहुत ही अच्छा है। डायमेंसिटी 810 वाला चिपसेट यूज किया गया है जो कि 6 नैनोमीटर पर बेस है और ये चिपसेट डे टू लाइफ में बहुत ही अच्छा से वर्क करता है। इन आप किसी भी गेम को वेरी हाई स्पीड ग्राफिक में भी खेल पाओगे। सिक्स जी बी का रैम है, one twenty eight G B का रोम है, अलग अलग बेस वर्जन में मिल जाएगा। U F S two point two storage type है, L P D D R four S RAM type है।
डिस्प्ले के बारे में बात करें तो डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है। 6.6 इंच का full H D plus I P S L C D display दे रखा है और यहाँ पर आपको 50 हर्ट्ज़ का नहीं, 60 हर्ट्ज़ का नहीं, बाकी 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश का सपोर्ट मिल जाता है। तो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। अगर एमोलेड होता तो और भी ज़्यादा ब्राइट होता, बट फिर भी ठीक है। तो जिन लोगों का बजट है अठारह के के अंदर में ये स्मार्टफोन को देख लो, बहुत ही अच्छा फ़ोन है। Six G B one twenty eight G B ROM के साथ प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे और आपको अमेजन पे ईजिली मिल जाएगा। Do checkout. चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में। ये स्मार्टफोन Xiaomi का रिब्रांडेड डिवाइस है जो है पोको। पोको का X four Pro five G. This is new Poco smartphone. और देखो पोको एक्स थ्री पिछले साल का सबसे ज़्यादा पावरफुल फ़ोन था और यहाँ पर जो पोको ने पोको एक्स थ्री प्रो को लॉन्च किया था सबसे बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन था। और ये स्मार्टफोन न्यू है पोको का पोको एक्स फोर प्रो और ये स्मार्टफोन फाइव जी के साथ आता है। चलिए डिटेल में जानते हैं क्या कुछ खास देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले इसका लुक देखो, प्रीमियम लुक है और यहाँ पर काफ़ी अट्रैक्टिव डिजाइन बनाया है। इस बार यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आपको चेंजिंग देखने के लिए मिल रहा है पोको एक्स थ्री प्रो से अगर मैं कंपेयर करूँ तो, तो डिजाइन बहुत ही अच्छा है, स्टाइलिश है, प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस वाले फ़ोन में 6.67 इंच का सुपर एमोलेड पैनल डिस्प्ले मिलता है जो फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आता है। और यहाँ पर जो सबसे खास बात है वन ट्वेंटी एस का अल्ट्रा फास्ट रिफ्रेश रेट एंड साथ में आपको थ्री हंड्रेड सिक्स एस का टच सैम्पलिंग, जिससे डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। ट्वेल्व हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस भी दे रखा है, तो यानी कि आप सनलाइट में भी अच्छा से यूज कर पाओगे और डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, गेम खेलने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। आगे बात करें बैटरी बैकअप के बारे में तो इस फोन के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी है। In the box sixty seven watt charger, तो यहाँ पर आपको सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर भी मिल जाता है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एट मिनट में थर्टी परसेंट मोबाइल को चार्ज करता है और बाईस मिनट में सेवेंटी परसेंट और थर्टी वन मिनट्स में नाइन्टी परसेंट मोबाइल को चार्ज कर देता है। तो बैटरी का काफ़ी लंबी तरह के लंबे समय तक यूज कर पाओगे। लैग और हीटिंग स्मार्टफोन में देखने के लिए नहीं मिलेगा क्योंकि इस फोन के अंदर मोस्ट किलर चिपसेट यूज किया गया है जो कि डे टू लाइफ में बहुत ही अच्छा से वर्क करता है। वह है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फाइव जी का। और जो सबसे बिगेस्ट प्लस पॉइंट है, ये फ़ोन ट्वेल्व फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है जो कि बहुत ही बिग नंबर है। सो पैकेज आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है। सिक्स जी बी का रैम है, सिक्सटी फोर जी बी का रोम है। अब बात करते हैं कैमरा पार्ट के बारे में तो इस फोन के अंदर एक नहीं बाकी तीन कैमरा यूज किया गया है। सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन कैमरा है, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड यहाँ पर आपको टू मेगा पिक्सल का एक मैक्रो कैमरा मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको sixty four mega pixel A one triple eight camera का सेटअप मिल जाता है। और जैसे मैंने सोचा था कि सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल कैमरा है तो बहुत ही अच्छा फोटो क्लिक करेगा, इनफ यहाँ पर उतना भी खास परफॉर्म नहीं करता है। इंडोर का फोटो देखो तो उतना भी खास नहीं आता है, लेकिन जो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है वो ठीक है, डे टू लाइफ में बहुत ही अच्छा से वर्क करता है। और जिस प्राइस में ये स्मार्टफोन आता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ओके है। तो आपको डिस्प्ले भी कमाल का मिल जाता है, आईजी ग्लास डिजाइन के साथ आता है, ओवरऑल पैकेज भी बहुत ही अच्छा है, लिक्विड कूलिंग का सिस्टम मिल जाएगा, डुअल स्टूडियो स्पीकर है, तो पैकेज बहुत ही अच्छा है। अब बात करते हैं प्राइस के बारे में, तो इस फोन का प्राइस है six G B sixty four G B ROM के साथ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। और अगर आप ऑफर में परचेस करते हैं तो मे बी आपको सत्रह या साढ़े सत्रह के आसपास देखने के लिए मिल सकता है। तो जो भी डिस्काउंट है लेटेस्ट लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, तो जो भी स्मार्टफोन आपको परचेस करना है सारा स्मार्टफोन का लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, तो please do checkout. And so ये स्मार्टफोन कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे ख्याल से ये स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है, Xiaomi का एक लेटेस्ट बेस्ट पावरफुल स्मार्टफोन है और पोको का स्मार्टफोन एक्चुअल में बहुत ही अच्छा होता है। मेजर इशू मुझे कैमरा के पार्ट में देखने के लिए मिला और थोड़ा सा अगर चिपसेट और भी तगड़ा होता, यानी कि ये स्मार्टफोन बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन नहीं है। अगर आप पोको एक्स थ्री प्रो से कंपेयर करते हैं ना तो पोको एक्स थ्री प्रो इससे भी अच्छा गेमिंग स्मार्टफोन था। हाँ, लेकिन ये स्मार्टफोन डे टू लाइफ में बहुत ही अच्छा से वर्क करता है। किसी भी गेम को मीडियम ग्राफिक्स में इजीली रन कर पाओगे, तो इजीली आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा, लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। बात करते हैं नंबर वन स्मार्टफोन के बारे में, वह है Xiaomi का Redmi Note 11 Pro Plus. This is new five G smartphone और ये smartphone allrounder flagship killer smartphone है, जिसे आप बोल सकते हैं मिड रेंज फ्लैगशिप। चलिए डिटेल में जानते हैं क्या कुछ खास देखने के लिए मिलता है। तो ये स्मार्टफोन ग्लास बैक डिजाइन के साथ आता है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन का सपोर्ट भी यूज किया गया है। डिस्प्ले का साइज भी काफ़ी कमाल का है, 6.67 इंच का डिस्प्ले है, फुल एच डी एमोलेड पैनल के साथ आता है। और यहाँ भी आपको वन ट्वेंटी का अल्ट्रा फास्ट रिफ्रेश रेट मिलेगा। डिस्प्ले स्मूथ है, वीडियो देखने में, गेम खेलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। और इस वाले फ़ोन में भी स्नैपड्रैगन का 695 वाला चिपसेट यूज़ किया गया है। लेकिन इस फ़ोन के अंदर जो सबसे बिगेस्ट प्लस पॉइंट है वह है कैमरा। इस फ़ोन के अंदर वन जीरो एट एम पी का फोर ईयर कैमरा का सेटअप दे रखा है। वन जीरो एट एम पी का मेन कैमरा है, एट मेगापिक्सल का ultra wide and two megapixel का मैक्रो कैमरा, बाकी टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है। रियर कैमरा का फोटो का डिटेल्स देखो बहुत ही अच्छा है। सोलह मेगापिक्सल का पंचोल सेल्फी कैमरा दे रखा है। और ये स्मार्टफोन लेटेस्ट आपको MIUI 13 Android 11 के साथ देखने के लिए मिलेगा। बैटरी बैकअप के बारे में बात करें तो इस फोन के अंदर फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी, सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर भी यूज किया गया है। सिक्स जी बी का रैम है, one twenty eight G B का रोम है। ऐसे तो इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, बट ऑफर में इजीली आपको बीस के अंदर में मिल जाता है। देखो ये भी स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा है, स्पीकर काफ़ी लाउड है, डुअल स्पीकर है, ग्लास बैक डिजाइन के साथ आता है, प्रीमियम लुक देता है एंड सो कैमरा भी इसका बहुत ही अच्छा है। तो ओवरऑल ये स्मार्टफोन एक allrounder flagship mid range smartphone है जो आप ले सकते हैं अंडर रुपीज़ ट्वेंटी ट्वेंटी के प्राइस पॉइंट में और इजीली आपको अमेजन पे मिल जाएगा, लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। यही कुछ तीन स्मार्टफोन है जो सबसे ज़्यादा बेस्ट है Redmi की तरफ से। ये तीनों स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा फ़ोन है। एक और फ़ोन है जो मैं, मैं बोनस में रखा हूँ, वह है Xiaomi का Redmi Note 10 Pro।
देखो हालांकि फोर जी है लेकिन स्पेक्स बहुत ही अच्छा है। अगर आपको फोर जी में जाना है तब देख लेना, और अगर आपको फाइव जी में जाना है तो तीनों में किसी एक को देख लेना। मेरे ख्याल से आपके लिए बेस्ट होगा, फोर जी से अच्छा फाइव जी होगा। अब यहाँ पर रेडमी का नोट 11 प्रो प्लस को देखो, बहुत ही अच्छा फ़ोन है। सो I hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो hit the like button, subscribe करो, न्यू चैनल है तो सपोर्ट करो। चलो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.